Hi everyone, this is Kaveri Das Gupta and welcome to my channel AstroKaaveri Insights. आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कि कैसे होते हैं जनवरी महीने में जन्मे लोग। जैसे कि साल के हर महीने से ही किसी न किसी ग्रह, नक्षत्र और राशि का कनेक्शन रहता है, वैसे ही जनवरी महीने का सूर्य और राशियों में मकर और कुंभ राशि के साथ भी कनेक्शन रहता है, क्योंकि सनशाइन जो ठहरे इस महीने के। इन्हीं सब कनेक्शंस के बारे में आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए चर्चा करते हैं और जानते हैं और भी अच्छे से अभी के बारे में। वीडियो पे आगे बढ़ने से आप सबसे मेरा एक विनम्र अनुरोध है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और पास के बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। और हाँ, हर बार की तरह आज के इस वीडियो के एंड में भी मैं कुछ Remedies बताऊंगी, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा और लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए अब वीडियो पर आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि कैसे होते हैं जनवरी महीने में जन्मे लोग। साल के पहले महीने में जिनका जन्म होता है उन पर सूर्य का इफेक्ट थोड़ा ज़्यादा होता है, जो उनके बिहेवियर से ही पता चल जाता है। आप सिर्फ मेहनत में नहीं बल्कि कड़ी मेहनत में यकीन रखते हैं। अपने काम और करियर को लेकर आप में एक सीरियसनेस देखी जा सकती है। अगर सनशाइन के हिसाब से देखें तो जनवरी के एक तारीख से लेकर 19 तारीख तक जिनका जन्म हुआ है उनके बिहेवियर में मकर राशि और 20 तारीख से फिर बाकी के पूरे महीने के लोगों में कुंभ राशि के गुण पाए जाते हैं। आप में एक और चीज़ भी बहुत पाई जाती है कि या तो आपके कम उम्र रहते ही आपके पिता नहीं रहते, या फिर आपके पिता के साथ आपकी बनती कम है। आप बेहद संस्कारी और आदर्श बच्चे के रूप में समाज पर अपनी छाप छोड़ते हैं। आपकी कड़ी मेहनत और उम्दा क्रिएटिविटी की वजह से कई लोगों के लिए आप इंस्पिरेशनल भी होते हैं। अपने हर काम में बारीक नज़र भी रहती है आपकी। वैसे तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ जाते हैं कि कौन कैसा है, पर कई बार ऐसा देखा गया है कि आप ही के आसपास के लोगों से आप धोखा खा जाते हैं। अब कुछ थोड़ी सी नेगेटिव ट्रेट्स भी हैं आपके बारे में, उन्हें भी जान लेते हैं। जनवरी महीने में जन्मे कुछ लोगों में ये कमी पाई जाती है कि पूरी बात सुनने से पहले ही आप रिएक्ट कर देते हैं। वैसे तो आप बहुत फ्रेंडली नेचर के होते हैं, पर अगर सब कुछ आपके हिसाब से ना हो तो आपके टेम्परामेंट की सारी लिमिट्स भी क्रॉस हो जाती है। आपको आपका काम तो समय पर चाहिए होता है, पर आप दूसरों के समय की उतनी कदर नहीं करते। लाइफ के प्रति आपका नज़रिया बेहद स्पष्ट होता है। आपको कब कितना और कैसे चाहिए ये दिमाग में एकदम क्लियर रहता है। अगर आपको किसी से कोई काम निकलवाना है तो उसकी कमियों के प्रति आप जानबूझकर आंखें बंद किए रहते हैं और जैसे ही आपका काम निकला आप अगले को कुशलता से किनारे पार भी लगा देते हैं।
आप पर कोई हावी नहीं हो सकता, क्योंकि आपकी पर्सनालिटी ही इतनी स्ट्रांग और प्रभावशाली होती है कि सामने वाला अपनी बात को रखने से पहले ही दो बार सोचने पर बाध्य हो जाता है। पर आप सिचुएशन के हिसाब से मोल्ड भी हो जाते हैं। अगर कोई व्यक्ति आपके लाइफ में विशेष महत्व रखता है तो उसे सहारा देने में आपका ईगो आड़े नहीं आता। अब अगर बात करें कि कौन सा प्रोफेशन सही रहेगा आपके लिए, तो आपके लिए electronic media, army, teacher, professor, engineering के फील्ड्स जैसे कि software, coal and mine, medical, administration, consulting, real estate के बिजनेस, ऐसे काम आपके लिए अच्छा रहेगा। आप लोगों के लिए लास्ट सिंपल से कुछ सुझाव है, अगर आप इन्हें मानते हैं तो इनसे आप ही की भलाई होगी। सबसे पहले तो अपने सेल्फिश नेचर पर थोड़ा कंट्रोल करें। हमेशा आप ही सही हो ऐसा नहीं भी हो सकता है। कभी-कभी दूसरों के नज़रिए से भी दुनिया को देखें और कभी किसी का भरोसा ना तोड़े। भाग्य का सितारा हमेशा आपके साथ ही है, बस उसे आपको सही वक्त पर पहचानना है। और अगर Remedies की बात करें तो आपके लिए लकी नंबर है पाँच, तीन और एक। लकी कलर है dark blue, orange, red and yellow. और आप हर सुबह सूर्य को अर्घ दें, जल चढ़ाएं और हर रोज आदित्य हृदय स्तोत्र या फिर हनुमान चालीसा का पाठ करें। I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और अगर लगी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बने रहिएगा हमारे साथ।